भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को ऋषि पंचमी पंचमी का व्रत एवं पूजन किया जाता है। इस साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि का आरंभ 7 सितंबर 2024 शनिवार की शाम पाँच बजकर चौंतीस मिनट पर शुरू होगी और 8 सितंबर 2024 को शाम सात बजकर अट्ठावन मिनट पर इसका समापन होगा। इस साल मध्याह्न व्यापिनी ऋषि पंचमी 8 सितंबर 2024 रविवार के दिन ही रहेगी। इस दिन ऋषि कश्यप, अत्रि, भारद्वाज, विश्वामित्र, गौतम, जमदग्नि, वशिष्ठ और सात ऋषि की पूजा होती है। स्त्रियों को रजस्वला धर्म यानी पीरियड के दौरान धार्मिक कार्य, घर के कार्य करने की मनाही होती है। ऐसे में इस दौरान अगर गलती से पूजा या पाठ की सामग्री को स्पर्श कर लें या धर्म कर्म के काम में जाने अनजाने में कोई गलती हो जाए तो इस व्रत के प्रभाव से स्त्रियां को दोष मुक्त हो जाती हैं। ये व्रत मासिक धर्म में हुई गलतियों के प्रायश्चित के रूप में किया जाता है। इसे हर वर्ग की महिला कर सकती है। सप्त ऋषियों के पूजन का समय सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक रहेगा। हिंदू धर्म में ऋषि पंचमी का बहुत बड़ा महत्व है। ऋषि पंचमी का दिन हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की पंचमी को मनाया जाता है। इस दिन महिलाएं उपवास करती हैं और जाने अनजाने में हुए पापों के लिए भगवान से क्षमा मांगती है। यह दिन भगवान गणेश जी की गणेश चतुर्थी के अगले दिन आता है। महिलाओं को बहुत उत्साह के साथ पूजन करती हैं और कहा जाता है कि इस व्रत को सभी महिलाओं खास तौर पर करती हैं और शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को माहवारी के पहले दिन चंडालिनी और दूसरे दिन ब्रह्मघातिनी और तीसरे दिन धोबिन के समान अपवित्र माना जाता है। इसके बाद चौथे दिन स्नान आदि के बाद वे शुद्ध होती हैं। इस बीच जाने अनजाने में महिला द्वारा हुए पापों से मुक्ति पाने के लिए ऋषि पंचमी का पूजन किया जाता है। महिलाओं के लिए खास तौर पर महत्व रखने वाले इस व्रत के दिन सप्त ऋषियों की पूजन की जाती है। शास्त्रों में इस व्रत को महिलाओं के पाप नष्ट कर बेहतर स्वास्थ्य देने वाला बताया गया है। ऐसा कहते हैं कि यदि कोई महिला पूरे विश्वास के साथ यह व्रत करती है तो उसके सभी पापों से उसे छुटकारा मिल जाता है तथा लक्ष्मी नारायण भगवान का आशीर्वाद उसके घर पर सदैव बना रहता है। अब ऋषि पंचमी की कथा सुनने के बाद सात पुरोहितों को ऋषि मानकर भोजन कराएं। भोजन के बाद उन्हें दक्षिणा दे और पूजा होने के बाद गाय को भी भोजन कराएं। ऋषि पंचमी का व्रत अन्य व्रत उपवासों से कुछ अलग और अनोखा है। इस व्रत को करने की विधि से लेकर इसके उपदेश और लाभ भी बिल्कुल अलग हैं और बेहद महत्वपूर्ण है। ऋषि पंचमी के व्रत की एक और सबसे खास बात है कि इस व्रत में किसी देवी देवता की पूजा नहीं की जाती है, बल्कि इस दिन विशेष रूप से सप्त ऋषियों का पूजन किया जाता है। ऋषि पंचमी का व्रत खास तौर से अप्रत्यक्ष या अनजाने में महिलाओं द्वारा हुए पाप कर्मों को नष्ट करने के लिए बेहद महत्वपूर्ण माना गया है। यही कारण है कि इसे हर उम्र और हर वर्ग की महिलाओं विशेष तौर पर करती हैं। खास तौर से महिलाओं की महावरी के दौरान अनजाने में हुई धार्मिक गलतियों और उससे मिलने वाले दोषों से रक्षा करने के लिए यह व्रत बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है। ऋषि पंचमी का व्रत महिलाओं के साथ साथ विशेष रूप से कुंवारी कन्याओं द्वारा किया जाता है, लेकिन यह अन्य व्रत उपवास की तरह सिर्फ सुहाग या मनवांछित वर पाने के लिए नहीं किया जाता है, बल्कि इसका विशेष प्रयोजन होता है। इस व्रत में अप अपामार्ग नामक पौधे का विशेष महत्व होता है, जिसके तने से दातुन और स्नान किए बिना ऋषि पंचमी का यह पवित्र व्रत पूर्ण नहीं होता। समस्त पापों का नाश करने वाला यह व्रत अत्यंत पुण्य फलदायी होता है। एक समय राजा सिताक्ष धर्म का अर्थ जानने की इच्छा से ब्रह्मा जी के पास गए और उनके चरणों में शीश नवाकर बोले, हे आदिदेव, आप समस्त धर्म धर्मों के प्रवर्तक और गुण धर्मों को जानने वाले हैं। आपके श्रीमुख से धर्म चर्चा श्रवण कर मन को आत्मिक शांति मिलती है। भगवान के चरण कमलों में प्रीति बढ़ती है। वैसे तो आपने मुझे नाना प्रकार के व्रतों के बारे में उपदेश दिए हैं। अब मैं आपके मुखारविंद से उस श्रेष्ठ व्रत को सुनने की अभिलाषा रखता हूँ, जिसके करने से प्राणियों के समस्त पापों का नाश होता है। राजा के वचन को सुनकर ब्रह्मा जी ने कहा, हे श्रेष्ठ, तुम्हारा प्रश्न अति उत्तम और धर्म की प्रीति बढ़ाने वाला है। मैं तुमसे समस्त पापों को नष्ट करने वाला सर्वोत्तम व्रत के बारे में बतलाता हूँ। यह व्रत ऋषि पंचमी के नाम से जाना जाता है। इस व्रत को करने से करने वाला प्राणी अपने समस्त पापों से सहज छुटकारा पा लेता है। विदर्भ देश में उत्तरंग नामक एक सदाचारी ब्राह्मण रहता था। उसकी पत्नी बड़ी पतिव्रता थी, जिसका नाम सुशीला था। उस ब्राह्मण के एक पुत्र था और एक पुत्री, दो संतान थी। विवाह योग्य होने पर उसने समान कुश और कुलशील वर के साथ कन्या का विवाह कर दिया। देव योग के कुछ दिनों बाद वह विधवा हो गई। दुखी ब्राह्मण दंपति कन्या सहित गंगा तट पर कुटिया बनाकर रहने लगे और एक दिन ब्राह्मण कन्या सो रही थी कि उसका शरीर कीड़ों से भर गया। कन्या ने सारी बात मां से कही। मां ने पति से सब कहने, कहते हुए पूछा, प्राणनाथ, मेरी साध्वी कन्या की यह गति होने का क्या कारण है? उत्तरंग ने समाधि द्वारा इस घटना का पता लगाकर बताया। पूर्व जन्म में भी यह कन्या ब्राह्मणी थी। इसने राजस्वला होते हुए बर्तन छू दिए थे। इस जन्म में भी इसने लोगों को, लोगों की देखा देखी ऋषि पंचमी का व्रत नहीं किया, इसलिए इसके शरीर में कीड़े पड़े हैं। धर्मशास्त्रों की मान्यता है कि राजस्वला स्त्री दिन चांडालिनी, दूसरे दिन ब्रह्मघातिनी तथा तीसरे दिन धोबिन के समान अपवित्र होती है। चौथे दिन स्नान करके शुद्ध होती है। यदि यह शुद्ध मन से अब भी ऋषि पंचमी का व्रत करे तो उसके सारे दुख दूर हो जाएंगे और अगले जन्म में अटल सौभाग्य की प्राप्ति करेगी। पिता की आज्ञा से पुत्री ने विधि विधान पूर्वक ऋषि पंचमी का व्रत एवं पूजन किया। व्रत के प्रभाव से वह सारे दुखों से मुक्त हो गई। अगले जन्म में उसे अटल सौभाग्य सहित अक्षय सुखों का भोग मिला। ऋषि पंचमी सभी वर्ग की स्त्रियों को करना चाहिए। इस दिन स्नान आदि कर अपने घर के स्वच्छ स्थान पर कुमकुम रोली आदि से चौकोर मंडल बनाकर उस पर सप्त ऋषियों की स्थापना करें। गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य आदि से पूजन कर उनका पूजन अर्चन करें और अर्घ दें। इसके पश्चात बिना बोया पृथ्वी में पैदा हुए शाकादि का आहार यानी शाकाहारी करके ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करके व्रत करें। इस प्रकार सात वर्ष करके आठवें वर्ष में सप्त ऋषि की पीत वर्ण सात मूर्ति युमक ब्राह्मण भोजन करा के उनका विसर्जन करें। कहीं कहीं किसी प्रांत में स्त्रियां पंचताड़ी तृण एवं भाई के दिए हुए चावल कोवे कौवे आदि को देकर फिर भोजन स्वयं करती हैं। और सतयुग में विदर्भ नगरी में शेन जैनिक और शेनजित नामक राजा हुए थे। वह ऋषियों के समान थे। उन्हीं के राज में एक कृषक सुमित्रा सुमित्र था और उसकी पत्नी ऋषियों के समान था। उन्हीं के राजा में एक कृषक सुमित्र था। उस, उसकी पत्नी जयश्री अत्यंत पतिव्रता थी। एक समय वर्षा ऋतु में जब उसकी पत्नी खेती के कामों में लगी हुई थी तो वह राजस्वला हो गई। उसको राजस्वला होने का पता लग गया, फिर भी वह घर के कामों में लगी रही। कुछ समय बाद वह दोनों स्त्री पुरुष अपनी अपनी आयु भोग कर मृत्यु को प्राप्त हुए। जयश्री तो कुटिया बनी और सुमित्र को राजस्वला स्त्री को के संपर्क में आने के कारण बैल की योनि मिली, क्योंकि ऋषि ऋतु दोष से अतिरिक्त इन दोनों का कोई अपराध नहीं था। इसी कारण इन दोनों को अपने पूर्व जन्म का समस्त विवरण याद रहा। वे दोनों कुटिया और बैल के रूप में उसी नगर में अपने बेटे सुचित्र के यहाँ रहने लगे और धर्मात्मा सचित्र और सुचित्र अपने अतिथियों का पूर्ण सत्कार करता था।
अपने पिता के श्राद्ध के दिन उसने अपने घर ब्राह्मणों को भोजन के लिए नाना प्रकार के भोजन बनवाए। जब उसकी स्त्री किसी काम के लिए रसोई से बाहर गई हुई थी तो एक सर्प ने रसोई की खीर के बर्तन में विष वमन कर दिया। कुटिया के रूप में सुचित्र की माँ कुछ दूर से सब देख रही थी। पुत्र की बहू के आने पर उसने पुत्र को ब्रह्म हत्या के पाप से बचाने के लिए उस बर्तन में मुँह डाल दिया। सुचित्र की पत्नी चंद्रवती से कुटिया का यह कृत्य देखा ना गया और उसने चूल्हे में से जलती लकड़ी निकालकर कुटिया को मारी। बेचारी कुटिया मार खाकर इधर उधर भागने लगी। चौके में जो जूठन आदि बची रहती थी, वह सब सुचित्र की बहू उस कुटिया को डाल देती थी, लेकिन क्रोध के कारण उसने वह भी बाहर फिकवा दी। सब खाने का सामान फिकवाकर बर्तन साफ करके दोबारा खाना बनाकर ब्राह्मणों को खिलाया। रात्रि के समय भूख से व्याकुल होकर वह कुटिया बैल के रूप में रह रहे अपने पूर्व पति के पास आकर बोली, हे स्वामी, आज तो मैं भूख से मरी जा रही हूँ। वैसे तो मेरा पुत्र मुझे रोज खाने को देता है, लेकिन आज मुझे कुछ नहीं मिला। सांप के विष वाले खीर के बर्तन को अनेक ब्रह्म हत्या के भय से छूकर उनके ना खाने योग्य कर दिया था। इसी कारण उसकी बहू ने मुझे मारा और खाने को कुछ भी नहीं दिया। तब वह बैल बोला, हे भद्रे, तेरे पापों के कारण मैं भी इस योनि में आ पड़ा हूं और आज बोझा ढोते ढोते मेरी कमर टूट गई है। आज मैं भी खेत में दिन भर हल में जुता रहा। मेरे पुत्र ने आज मुझे भी भोजन नहीं दिया और मुझे मारा भी बहुत। मुझे इस प्रकार कष्ट देकर उसने इस श्राद्ध को निष्फल कर दिया। अपने माता पिता की इन बातों को सुचित्र सुन रहा था। उसने उसी समय दोनों को भरपेट भोजन कराया और फिर उनके दुख के दुखी दुख से दुखी होकर वन की ओर चला गया। वन में जाकर ऋषियों से पूछा कि मेरे माता पिता किन कर्मों और कर्मों के कारण इन नीची योनियों को प्राप्त हुए हैं और अब किस प्रकार से इनको छुटकारा मिल सकता है। तब सर्व आत्मा ऋषि बोले, तुम इनकी मुक्ति के लिए पत्नी सहित ऋषि पंचमी का व्रत धारण करो तथा उसका फल अपने माता पिता को दे दो। भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की पंचमी को मुख शुद्ध करके मध्याह्न में नदी के पवित्र जल में स्नान करना और नए रेशमी कपड़े पहनकर अरुंधति सहित सप्त ऋषियों का पूजन करना। इतना सुनकर सचित्र और सुचित्र अपने घर लौट आया।
और अपनी पत्नी सहित विधि विधान पूर्वक पूजन व्रत किया। उसके पुण्य से माता पिता दोनों पशु पक्षियों की योनियों से छूट गए। इसलिए जो महिला श्रद्धा पूर्वक और भक्ति पूर्वक ऋषि पंचमी का व्रत करती है, वह समस्त सांसारिक सुखों को भोग कर अंत में वैकुंठ लोक को पधारती है, गोलोक धाम को जाती है। तो मित्रों, यदि आप ऋषि पंचमी के निमित्त ब्राह्मणों को फलाहार करवाना चाहते हैं, अन्नदान, वस्त्रदान, गौदान, तिलदान अथवा पारणा के निमित्त कोई भी दान दक्षिणा हमें प्रदान करना चाहते हैं, तो आप हमारे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम या अकाउंट नंबर के माध्यम से नगद धन राशि प्रदान करके ऋषि पंचमी का संपूर्ण पुण्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। बोलिए श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, श्री कृष्णचंद्र भगवान की जय, राजा रामचंद्र भगवान की जय। अच्युतं केशवं रामनारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं हरि श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं श्रीजानकीनायकं श्रीरामचंद्रं भजे। जानकी मनोहरं सर्वलोकनायकं श्रीशङ्करादिसेवितं पुण्यनाम कीर्तनं श्रीराम राम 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 नाम तायकं रामकृष्ण वासुदेवा भक्तिमुक्तिदायकं हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। तो मित्रों, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ऐसे ही नए नए वीडियोस देखने के लिए। आप सभी को सादर जय श्री कृष्ण, सादर धन्यवाद।